दोस्तों ये D M P R relay जब ट्रिप होता है तो आप लोग उसका करंट को चेक कर लेते हैं, ऑफ बटन दबा के करंट को चेक कर लेते हैं और फिर रीसेट बटन दबा के उसको रीसेट कर देते हैं। लेकिन दोस्तों क्या आपको मालूम है कि ये रिले एक बार रीसेट होने के बाद उसका फॉल्ट हिस्ट्री को देख सकते हैं। फॉल्ट हिस्ट्री को देखने के लिए आपको अप एंड डाउन बटन को एक साथ प्रेस करना पड़ेगा। जैसे ही आप उसको एक साथ प्रेस करेंगे दोनों बटन को तो पुराना हिस्ट्री आपको सामने आ जाएगा, यानी लास्ट फाइव फॉल्ट वो शो करेगा कि कौन सा फॉल्ट में ट्रिप हुआ है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं वन से लेकर फाइव तक ये सारे एल ओ सी में ट्रिप हुआ है। लेकिन अगर आप एक फॉल्ट को उसका कितना करंट ले रहा था, कब ट्रिप हुआ था, उसको देखने के लिए चाहते हैं तो आप उसका एंटर बटन को दबाना पड़ेगा। जैसे ही आप एंटर बटन को दबाएंगे तो उसका करंट शो होने लगेगा और फिर अप एंड डाउन बटन दबा के आप लोग पूरा हिस्ट्री देख सकते हैं।